आप सभी को डाक्टर अनिल प्रधान एकांस की उर्च से हार्दिक अभिनन्दन साधर अहिवादन विद्क्रम सीला हिंदी विद्यापीट रादेशिक साखा 36 गर द्वारा आयोजित अखिल भारतिय आप लाइन काव्य रचनापाट काव्य गुंजन के प्रथम कड़ी का प्रशारण हो चुका है इस कारेक्रम को आप लोगों का भरपूर प्यार मिला इसलिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद अंतराष्टिय खास्यकवी श्री संदीप सर्माजी धार मध्यप्रदेश के मुख्य आतित्य केवं डॉक्टर संदीप कान्धी कुल्सचीव कलिंगा विश्विद्यालय रायपूर की अध्यत्यता मैं संपन हुए इस कारेक्रम को 56.7 प्रतिसत लोगों ने उत्कृष्ट क 38.3 लोगों ने बहुत अच्छा कहा और 5.3 लोगों ने अच्छा कहा यह रिव्यू हमारी लिए बहुत ही कुछ सहाजनक है इस प्रकार से रिव्यू प्राप्त होने पर हमारा मनोबल बढ़ता है कारेक्रम में 6 राज्यों के 9 कवियों ने अपनी उत्कृष्ट रचना का कावि रचना पाठ किया जिसमें डॉक्टर सुनिल परीट करनाटक के दुआरा 37.5 प्रतिसर्थ ओटों के साथ प्रथमिस्थान डॉक्टर पी आर वासुदेवन सेश चन्नाई 25 प्रतिसर्थ ओटों के साथ दुतिस्थान श्रीमती अंजुअकरवाल लखनवी अजमेर राजस्थान से 10.8 प्रतिसर्थ ओटों के साथ दृतिस्थान प्राप्त किया काब्य गुंजन की प्रत्थम कड़ी को प्रत्थम पांच दिवसों में ही 513 व्यूस और 121 रेस्पॉन्स प्राप्त हुए यह बहुत ही उच्साहजनत है इस उच्साहजनत व्यूस और रेस्पांस से हमारे दुआरा काब्य गुंजन की दूसरी कड़ी को प्रसारित करने का निर्ने लिया गया है काब्य गुंजन की दूसरी कड़ी 15 अगस श्रतंतरता दिवस पर आधारित होगी इस कड़ी में काब्य रचनापाट देशभक्ती की थीम पर आधारित होगी समस्त रचनाकारों से बिनम्र अपील है कि वे अपनी काब्य रचनापाट का आडियो दो से तीन मिनट के अंदर वाला हमारे पास प्रसारित करने के लिए प्रिसीद करें काब्य गुंजन की विभिन कारेकरमों के संदर में जानकारी प्रदान करने के लिए हमारे दुआरा एक वार्चसप ग्रूप बनाया गया है जिसका लिंक डिस्किप्शन बॉक्स में दिया गया है इस लिंक को टच करके आप वार्चसप ग्रूप में सामील हो सकते हैं हमारे वार्चसप ग्रूप में सामील होईए इससे आपको काब्य गुंजन कारेकरम के द्वारा किये जाने वाले विभिन कारेकरमों की नविन्तम जानकारी लगातार मिलती रहेगी काब्य गुंजन कारेकरम के प्रथम कड़ी में आपके द्वारा दिये गया इसने हैं अतिथियों के द्वारा दिया गया समय और समस्त कवियों के द्वारा किये गया रचना पाठ के लिए काब्य गुंजन परिवार सदेव आभारी रहेगा आप सभी को कुनह हर्दिक आभ आर्दिक खन्यवाद